हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा हमारे सामने यहाँ पे आ चुका है एंड इसी से रिलेटेड चर्चा इस वीडियो में यहाँ पे होने वाली है। सो फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा आज के दिन बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सारे वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जरूर उनको स्टडी करना। And free stock market classes इस चैनल पर जो वीडियो है उसको भी जरूर देख लेना, ये वीडियो आपको जरूर हेल्प करेगा लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट क्यों आप लोगों ने यहाँ पे करनी चाहिए। लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस वीडियो में आपको बोनस का इंपॉर्टेंस यहाँ पे समझाया गया है। सो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना एंड StockMarketClasses इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करके जरूर रख लेना। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों, अगर हम लोग बात करें मार्केट की, nifty 50 की, राइट, सो 14,500 पे देखने को मिल रहा है। एक महीने की बात करें तो थोड़ा सा नर्वसनेस हम लोगों को ज़रूर देखने को मिल रहा है, मतलब मार्च मंथ में ये नर्वसनेस देखने को मिली है। छः मंथ की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं छः मंथ में पूरे बाजार ने 30% की रिटर्न दिए, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न है, राइट। बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस हम लोगों को छः मंथ में देखने को मिल रहा है। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन अगर हम लोग बात करें, एक साल की बात करें तो एक साल में तो कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं, 75% की रिटर्न पूरे मार्केट ने देना ये बहुत बड़ी बात होती है, राइट। मतलब मार्च से लेके अगर हम लोग बात करें अभी के मार्च तक तो बहुत ही शानदार रिटर्न्स दिए हैं। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, अगर मैं 5 साल का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये वाला पीरियड। सो इसमें जो गिरावट थी एंड उसके बाद जो कमबैक हम लोग को बाजार में देखने को मिला है, उसके पीछे का सबसे बड़ा अगर कोई मेन रीज़न है तो किसी का तो पैसा लगा होगा। एंड अभी आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है F I S and F P S हम लोग को कह सकते हैं, मतलब इन शॉर्ट अगर मैं बात करूँ तो फॉरेन इन्वेस्टर का पैसा हमारे मार्केट में बहुत ही ज़्यादा लग चुका है। एंड ये बोफा ने भी बता दिया था, बोफा का भी रिपोर्ट सामने यहाँ पे आ चुका था कि इमर्जिंग मार्केट में सबसे ज़्यादा पैसा किधर गया है फॉरेन इन्वेस्टर का हमारे मार्केट से, मतलब वहाँ हमारे निवेशकों का वहाँ पे, तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं इंडियन मार्केट है वो। सो दोस्तों, ये जो मार्केट की रैली हम लोग को देखने को मिल रही है, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ हर रैली के पीछे कोई ना कोई रीज़न होती है। आपने वेब सीरीज़ देखी होगी, तभी की रीज़न था हर्षद मेहता, उसके पास बहुत ज़्यादा फंड्स थे, राइट, वो फंड्स वो मार्केट में डाल रहे थे। एंड अगर हम लोग फिलहाल की बाजार की तेज़ी की बात करें तो फॉरेन इन्वेस्टर ये उसमें सबसे मेजर वजह हम लोग को देखने को मिल चुका है। बट दोस्तों, अभी फिलहाल का जो डेटा यहाँ पे सामने आ चुका है वो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि इतना खास यहाँ पे नहीं है। मैं अगेन कहना चाहूँगा, इसका अर्थ ये नहीं कि सब कुछ खत्म हो गया एंड ऑल that, ये सारी चीज़ें मतलब टाइम टू टाइम चलती रहती है, राइट। तो सबसे पहले हम लोग एग्जैक्टली डेटा क्या है उसको यहाँ पे पढ़ लेते हैं। सो दोस्तों, एक रिपोर्ट यहाँ पे सामने आ चुकी है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोगों को पता है कि मार्च मंथ की अगर मैं बात करूँ तो इससे पहले जो परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को मिला था, फॉरेन इन्वेस्टर की सिर्फ बात हम लोग कर रही है, सो वो परफॉर्मेंस हम लोग को मार्च मंथ में देखने को नहीं मिला है। बेशक हम लोग कह सकते हैं एग्रीगेटली नेट परचेस ही देखने को मिल रहा है, बट उस लेवल का परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिल रहा है जो कि हम लोगों ने फेब में देखा था। फेब में तो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस था, जैन में देखा था दिसंबर में भी औसम देखा था, नवंबर में भी देखा था। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टर, हम कह सकते हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट वो हम लोगों को जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो हम लोग को मार्च मंथ में सिग्निफिकेंटली यहाँ पे स्लो डाउन होते हुए यहाँ पे देखने को मिल चुके हैं। एंड इसके पीछे की अगर हम लोग रीज़न की बात करें तो दो मेजर रीज़न देखने को मिल रहे हैं। एक तो यूएस मार्केट में जो हम लोग को मतलब जो बॉन्ड यील्ड का प्रेशर हम लोग को देखने को मिल रहा है जो स्पाइक होते हुए, एंड उसी के साथ साथ कोविड के केसेस जो यहाँ पे स्पाइक हो रहे हैं, ये दो मेजर रीज़न हम लोग को देखने को मिल चुके हैं। देखिए रीज़न कोई भी हो, बट जो मेन आउटकम उसका जो आ रहा है कंक्लूजन वो एक ही आ रहा है कि फॉरेन इन्वेस्टर को रीज़न मिल रहा है किससे रिलेटेड, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग से रिलेटेड। देखिए बाजार ने तो बहुत ही शानदार रिटर्न दिए हैं, सो अगर ऐसे एक्सक्यूजेस यहाँ पे मिल जाते तो डेफिनेटली फॉरेन इन्वेस्टर यहाँ पे थोड़ा बहुत क्यों ना हो प्रॉफिट बुकिंग जरूर यहाँ पे करेंगे, एंड वही हम लोग को यहाँ पे होते हुए देखने को मिला है। उसी के साथ साथ कुछ और भी डेटा सामने आ रहा है वो भी हम लोग देखेंगे, बट फिलहाल अगर हम लोग बात करें नेट इनफ्लो हम लोग को जो फिलहाल देखने को मिल रहा है, जो कि सिक्स मंथ के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो सबसे लोवेस्ट अभी हम लोग को इस मंथ में यहाँ पे परफॉर्म होते हुए यहाँ पे देखने को मिल चुका है अगर हम लोग एवरेजली बात करें, राइट। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं इसके पीछे का रीज़न ही हम लोग यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे देख चुके हैं, क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर का डेटा देखें मार्च मंथ का अभी, सो 2100 करोड़ नेट परचेज जरूर देखने को मिल रहा है, बट आप देख सकते हैं 26 मार्च सेल, 25 मार्च में प्रेशर, 24 मार्च में प्रेशर देखने को मिल रहा है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो लगातार 5 दिन में हम लोग को गिरावट, देखिए कोई मेजर पैसा उन्होंने नि-, निकाला नहीं है, सो हम लोग जरूर कह सकते हैं कोविड की वजह से, बॉन्ड की वजह से हम लोग को ये प्रेशर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। मिक्स रिएक्शन देखने को मिली है मार्च मंथ की, राइट। सिर्फ 2000 करोड़ के आसपास यहाँ पे नेट परचेस देखने को मिल रहा है। यही अगर हम लोग कंपैरिजन करें पिछले मंथ से, मतलब फरवरी मंथ में 42,000 करोड़ की नेट परचेस थी, जनवरी में लगभग 9,000 करोड़, दिसंबर में 48,000, नवंबर में 65,000 एंड अक्टूबर की बात करें सो 14,500 करोड़। सो ये गजब का परफॉर्मेंस हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला है। सो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ है, सो जो ये डेटा सामने आ चुका है वो बहुत ही गजब का डेटा है। देखिए अगर हम लोग बात करें अक्टूबर मंथ में जो मार्केट हम लोग को नीचे देखने को मिला था एंड वहाँ से ये परचेस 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 हो हो के अभी मार्च मंथ में बाजार हम लोग को टॉप लेवल पे देखने को मिल रहा है। पीई रेशो भी अगर हम लोग देखेंगे बहुत ही टॉप लेवल पे, राइट। बाजार का वैल्यूएशन भी सभी लोगों को पता है बहुत ज़्यादा यहाँ पे महंगा है, बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस देते हुए हम लोग को देखने को मिल चुका है। एंड फॉरेन इन्वेस्टर यहाँ पे जो एग्जिट ले रहे हैं फिलहाल, छोटे पैमाने के ऊपर क्यों ना हो, बट जो एग्जिट यहाँ पे लेते हुए देखने को मिल रहे हैं, ये जो पिछले 5 दिन की भी अगर हम लोग बात करें 1 2 3 4 5, सो इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि वापस जो पैसा यहाँ पे एग्जिट हो रहा है, राइट, वो वापस एंटर होने के लिए अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये ज़रूर यहाँ पे क्या लेने वाला है, टाइम लेने वाला है। सो ऐसा क्यों दोस्तों, तो उसके पीछे का ही बहुत बड़ा रीज़न हम लोग को नेक्स्ट यहाँ पे डेटा में पढ़ना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो दोस्तों कि फिलहाल का जो अगर हम लोग बात करें वैल्यूएशन, ये बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है, राइट। एंड जो वैल्यूएशन फॉरेन इन्वेस्टर को अक्टूबर मंथ से यहाँ पे देखने को मिल रहे थे, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, वो लेवल अभी फिलहाल यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। सो इसका अर्थ ये नहीं कि फॉरेन इन्वेस्टर पैसा नहीं लगाएंगे। सो फॉरेन इन्वेस्टर अभी पैसा लगाएंगे, बट वो किस चीज़ के लिए इंतजार करेंगे, तो मार्च क्वार्टर के जो रिजल्ट है उसके पहले तो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट आप देख सकते हो। The foreign investor would now wait for the March quarter result before they invest a big money. बहुत ही सिंपल एंड प्रैक्टिकल अगर हम लोग इसका जवाब दें तो हम लोग को देखने को मिल रहा है। अगर वापस उनको पैसा लगाना है, बहुत बड़ा पैसा, सो अभी वो नहीं लगाएंगे। वो कब लगाएंगे? अभी क्वार्टर फोर के जो नंबर्स आएंगे ना वो देखेंगे कहाँ पे नंबर्स बहुत शानदार है क्वार्टर फोर के, वहाँ पे वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा अपना मूव ऑन करेंगे। तो इसीलिए मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, जिस कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर ज़्यादा अच्छे आने की संभावना है, ऐसे कंपनीज पे अगर आप चाहो तो दाव यहाँ पे खेल सकते हो, राइट। हर एक सेक्टर में आप लोगों को कोई ना कोई अच्छी कंपनी मिली जाएगी। सो ऐसे कंपनीज में हम लोग कह सकते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टर अपना पैसा यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, राइट, क्योंकि बाजार ऑलरेडी बहुत अच्छा तरीके से भाग चुका है। एंड वैल्यूएशन की अगर हम लोग बात करें, आप यहाँ पे खुद देख सकते हैं valuation are not same as they were six month ago. Obviously यहाँ पे चेंज हो चुका है। एंड इसी के चलते अगर नेक्स्ट उनको इन्वेस्टमेंट करना है तो मार्च क्वार्टर ये सबसे इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करने वाला है। सो दोस्तों, एक्सपर्ट ने और भी कुछ चीज़ें यहाँ पे बताई, जैसे कि कोविड नाइन्टीन अगर केसेस ऐसे बढ़ते रहे तो फॉरेन इन्वेस्टर को रीज़न मिलता रहेगा, यहाँ पे वो थोड़ा-थोड़ा करके कम कर सकते हैं। ड्रेस्टिकली कम होना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, क्योंकि अगर हम लोग बात करें जीडीपी के प्रोजेक्शंस ऑलरेडी अच्छे खासे इंडिया के फेवर में ही देखने को मिले एंड उसमें ये सारी चीज़ें ऑलरेडी फैक्टर इन की हुई है सेकेंड वेव से लेके। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो मेन मुद्दा है यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर फिलहाल जो एग्जिट लेंगे तो वो एंटर उन्हीं स्टॉक्स में करने वाले, उन्हीं सेक्टर में करने वाले जहाँ पे नंबर्स यहाँ पे बहुत ही शानदार आने वाले हैं। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे अगर आप लोग कभी भी अगर मार्केट में निवेश करने की यहाँ पे कोशिश करने वाले हो, बाजार की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ऐसे सेक्टर को अभी आप लोगों ने यहाँ पे स्टडी करना है, पिक करना है जहाँ पे उनके क्वार्टर फोर के नंबर अच्छे आने की संभावना ज़्यादा है। अगर मैं एक सेक्टर के नाम लूँ तो आईटी सेक्टर के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि एसेंचर जो दिग्गज आईटी कंपनी है वर्ल्ड की उसके नंबर अच्छे हैं, तो इसीलिए वहाँ पे उस कंपनी के नंबर, मतलब उन सेक्टर के, इंडियन मार्केट की बात करें, आईटी सेक्टर के नंबर अच्छे आने के चांसेस ज़्यादा है। सो ऐसे हम लोगों ने बाकी सेक्टर के भी कंपनीज को यहाँ पे असेस करना चाहिए, चेक करना चाहिए कि कहाँ पे पोटेंशियल ज़्यादा है क्वार्टर फोर के नंबर्स अच्छे आने के, वहाँ पे अगर आप चाहो तो पैसा अपना लगा सकते हो, क्योंकि फॉरेन इन्वेस्टर वहीं पे अभी ज़्यादा जाने के चांसेस ज़्यादा है। क्योंकि मार्च क्वार्टर की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे हम लोग को साफ-साफ फॉरेन इन्वेस्टर का जो पहले एग्रेसिवनेस जो हम लोग को देखने को मिल रहा था वो अभी लो होते हुए देखने को मिल चुका है। क्या इससे हम लोगों ने डरना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। देखिए फॉरेन इन्वेस्टर ज़िंदगी भर थोड़ी ना, पचास साल थोड़ी ना पैसा लगाने ही वाले हैं, कभी तो वो निकालेंगे। वो निकालेंगे मतलब क्या करेंगे, वो शिफ्ट करते हैं यहाँ से पैसा वहाँ से, वहाँ से यहाँ से। सो हम लोगों ने क्या करना है, अच्छे क्वालिटी स्टॉक पकड़ने हैं, अच्छे सेक्टर को पकड़ना है, वहाँ पे हम लोगों ने जंप कर बैठ जाना है, राइट। इससे कोई डरने की बात नहीं होती है दोस्तों, ये सारा साइकिल है, ये चीज़ें चलती रहती है। याद रखो हर्षद मेहता के वक्त भी लगा था कि मार्केट खत्म हो गया करके, क्या मार्केट खत्म है? हम लोग टॉप पे बैठे हुए हैं। सो याद रखो मार्केट कभी खत्म नहीं होता, ये अंदर का डर पहले निकाल दो कि मतलब कुछ प्रॉब्लम होगी क्या, प्रॉब्लम कुछ नहीं होने वाली है, सिर्फ हम लोगों ने इन चीज़ों का अपडेट रखना होता है, दैट्स इट. सो आई आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।